नमस्कार राज्य शिक्षा शोद एवं प्रशिक्षन परिशत बिहार पटना में आपका स्वागत है एक नई शुरुवात एक नया दिन और एक नया चैप्टर क्लास सेवन्थ के स्टूडेंट्स के लिए सबसे पहले मैं लेके आई हूँ आपकी इंग्लिश बुक रेडियन्स पाथ टू इंग्लिश की ये बुक आपके क्लास की है और आप उसको बेहतर तरीके से स्क्रीन पे भी देख पा रहे हैं सो आए इस क्लास की शुरुआत करते हैं मेरे पास कुछ सवाल है जैसे आप अगर इसकूल आ रहे हैं और रास्ते में आपने किसी बुढ़े आदमी को या ओल्ड मैन को रोट पार करवाया हो रोट क्रॉस करवाया हो कभी ऐसा हुआ है कि आपने अपने इसी दोस्त की कुछ help की हो, क्या कभी ऐसा situation भी आपने face किया है, जहां जब आपने उसकी help की, तो उसने आपको thank you बोला हो, हम सब के साथ ऐसा होता है, हम सब इन words के use to है, thank you, sorry, it's okay, ये सारे ऐसे words हैं, जो आपको मजबूर करते हैं, हर उस इनसान के बारे में अच्छी सोच रखने के लिए, जिसके लिए अभी आपने कुछ मदद की हो, या उसके लिए कुछ आपने किया हो, so चलिए आज के चैप्टर के लिए हम आपको एक कहानी सुनाते हैं, ये कहानी है सूरज और रवी की, दोनों दोस्त हैं, दोनों स्कूल की तरफ आ रहे हैं, उन्होंने रास्ते में देखा, क उनसे कहता है, water, water, पानी, पानी, क्या कोई मुझे पानी पिला सकता है, तब क्या होता है, they hear the old man's cry, वो दोनों उस आदमी की आवाज को सुनते हैं, जो उन्हें आवाज दे रहा था, पानी मांग रहा था, उन दोनों दोस्तों में, जो एक दोस्त था, वो उससे इग्नोर क कर देता है, लेकिन जो दूसरा दोस्ता, वो वहाँ पे रुक जाता है, मतलब जब वो आदमी पानी मांग रहा था, एक दोस्त वहाँ पे रुक जाता है, और एक दोस्त इग्नोर कर देता है, क्या रही चलो कोई बोल रहा है, बट वो आदमी क्या बोल रहा था, पानी, पा से उस आदमी को पानी पिला देता है जैसे ही वो आदमी पानी पिता है वो खुश हो जाता है और वो उनमें से एक दोस्त को थैंक्यू कहता है वो दोस्त था रवी जिसने मदद की उस आदमी की पानी पिलाने में और जो दूसरा दोस्त था उसका नाम था सूरज जिसने इग् पानी, पानी, पानी और इसे सुना किसने? रवी ने, तो रवी ने उसकी मदद की? रवी ने उसकी मदद की, बतले में रवी को क्या मिला? रवी को मिला इस kind word, thank you का, उस आदमी ने उसको thank you कहा, यही है हमारी story आज की जिसका नाम है sympathy यह बहुत अच्छी सी आपकी कहानी थी जिसमें आपने उस आदमी की मदद करते हुए जो यह kind word उसने बोला thank you इससे यह पता चलता है कि रवी उस आदमी के लिए जो old man था उसके लिए sympathy रखता है और वहीं पे सूरज वो उस आदमी को ignore करता है so जब कभी भी हम किसी को help करते हैं जब भी हम किसी के need के लिए खड़े हो जाते हैं so वहाँ पे हमें दिखाई देती है sympathy जब भी हम किसी को sympathy दिखाते हैं हमें उससे good words मिलते हैं so आज की जो आपकी poem है यह आपकी book Radian से ली गई है यह chapter 1 है जिसको हम लोग आज रहने वाले हैं so this is your first poem from your book Radian's path 2 the name of this chapter is sympathy और जिसे लिखा है Charles Mackay ने Charles Mackay के बारे में कहते हैं कि यह Scottish poet है मतलब Scotland में रहने वाले poet है और यह नो ने बहुत अच्छी सी यह poem आपके लिए लिखी है Charles Mackay who has written sympathy so let us start this poem yes this is your poem sympathy written by Charles Mackay so first of all what we are going to do in today's class we are going to recite poem sympathy poem then we are going to explain this poem stanza wise in this session we will take two stanza first and second stanza with its meaning so हम लोग difficult meaning को भी solve करेंगे साथ में हम लोग करेंगे एक बहुत अच्छी सी activity जो आपके speaking based activity होगी so let us start this class by reciting this poem for you I lay in sorrow deep distressed I lay in sorrow deep distressed my grief a proud man heard his looks were cold he gave me gold but not a kindly word my sorrow passed I paid him back the gold he gave to me then stood erect and spoke my thanks and blessed his charity I lay in want in grief and pain a poor man passed my way he bound my head he gave me bread he watched me night and day how shall I pay him back again for all he did to me oh gold is great but greater far is heavenly sympathy so this is your poem and today we are going to discuss first two stanza for you so this poem is from your book radiance part two or start carrying is poem go discuss sub se pahle hum log kya dekhenge first stanza ok so this is your first stanza this may hum log on a jo poem ke line ko ikh bar phir se map ke lir repeat karungi I lay in sorrow so I lay in sorrow ka matlab mein duk mein huon so sab se pahle hum log stanza one ke difficult words ko dekh lete hai hai lay ka matlab hota hai late jana lie down jis ko bolte hai rest karna jis ko bolte hai java plate jate hai sorrow ka matlab hota hai duk unhappiness distress ka kya matlab hota hai distress hota hai duk taklif suffering pain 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 bhi ek duk hai grief ka matlab kya hota hai misery grief means misery grief means misery cold look bolte hai jaha pe unfriendly behavior hota hai cold look means jaha pe aap ko emotion nahi dikha raha hai unfriendly hai so ye hai difficult words aur iske stanza ko ek bar ham phir se dek lete hai hai I lay in sorrow main duk mein leta hou deep distress bohaut hataash hoon my grief a proud man heard meri grief ek proud man his looks were cold his looks were cold means kya hoa his looks were cold matlab he is not at all friendly he has no emotion he gave me gold usne mujhe gold diya but not a kindly word lekin usne mujhe kindly word nahi diya so aayye iske explanation ko dekhte hai hai so the poem starts with aayye aap dekha hai na jo first line aap ki poem ka wo start hota hai aay se aur aayye means poet jo poet hai wo khud yaha pe speaker hai wo apne baare mein yeh batha raha hai hai aayye le thik hai na so the poet was in sorrow he was also in great pain wo dukhi bhi hai a proud man heard his grief a proud man jo hota hai na bohut ghamandi admi ko bolte hai jo proud hota hai na wo ek ghamandi admi hota hai so a proud man heard his grief uski jo dukh ke awaz hai usne suni means yeh proud man hai but usne uske dukh ko suna tab usne kya kiya uskore ek ajeeb sa, his looks were cold, his looks were cold us tanko kuch ayaiseih dлохh lia, kooi mtaki ne b下一 tuk huh a afriendly sa without emotion usne cold look up hisay day daya tehik hai maine suna tab usneke logite kада aachha aie insaan bada dukhi hai so a proud man gave him gold he has never declared no goal since yeh wa ga naAbturêtes dukh diritata hou so phir nablo hisne kya kiya usne gold day diyya Who gave gold? A proud man gave gold To whom? To the person who is in sorrow Who is in pain But he did not say a kind word अब देखो इस passage में कया? उसने help तो की जब वो इंसान परिशानी में था, दुख में था, stress था, distress था उसको जो sorrow का moment था उसके लिए, pain था सब कुछ उसके साथ था, तो वो उसने उसके दुख को सुना और उसने उसे बदले में उसको दुख दूर करने के लिए उसने gold दे दिया gold means एक अच्छा खासा उसकी मदद हो जाएगी gold से उसने दे दिया बट उसने कुछ कहा नहीं, एक kind word होता है उसने कुछ नहीं कहा तो यह था आपका first stanza आएए दिखते हैं second stanza को इसमें poet क्या कहना चाहते हैं Charles Mackay नहीं इसमें बहुत अच्छे से next stanza में explain किया है कि जब उसके पास दुख आया और जब वो दुख में रहा उसकी मदद हो गई कैसे हो गई gold मिल गया यानि उसकी help हो गई सो चलो इस stanza 2 में सबसे पहले हम लोग difficult words को देख लेते हैं so difficult words में पहला word है payback क्योंके देखो sorrow का meaning तो आप समझ चुके हो sorrow means होता है दुख, pass का मतलब होता है गुजर जाना, pass हो जाना एक word जो payback है यह एक difficult word यहां समझ में आ रहा है मुझे so payback का मतलब होता है return नहीं वापस किसी चीज का वापस कर देना मैंने आपसे कुछ लिया और उसे payback किया मतलब return कर दिया एक word है यहां पर erect, erect मतलब stand, सीधा, straight सीधे खड़े होने वाली किसी भी चीज को erect बोलते है blessed होता है एक sacred word, blessings, देखते है कोई आशिरवाद है तो इस तरह के word जो blessings होते है, जो blessed होता है वो उसके साथ वो बिना किसी मतलब के, मतलब आपको return नहीं चाहिए, तो आप उसको कुछ गरीब की मदद करते है, या even आप अपने दोस्तों की किसी तरह से help भी करते है, that is also come, that also comes under charity and donation जिसको बोलते है जिसमें आप कुछ देते हैं without any expectations, आप कुछ expect नहीं करते हैं, बस आप अपनी से देखते हैं, my sorrow passed, I paid him back, the gold he gave to me, then stood erect and spoke my thanks and blessed his charity, मेरे दुख चले गए, I paid him back, मैंने, paid him back का मतलब, मैंने उसे वापस कर दिया, क्या? जो गोल्ड मैंने उसे लिया था, वो मैंने वापस कर दिया, ठीक है? तो जो चीजें आप बिना kind word के लिए, यानि जो गोल्ड है वो आपने लिया, किसी से भी या किसी ने आपको दिया, तो आप गोल्ड ऐसी चीज़ आप लोटा सकते हैं, ठीक है? तो चलो इसके explanation को पहले अच्छे से देखते हैं, फिर हमें आगे का stanza भी समझ में आ जाएगा So, यह explanation कि जब आपको वो गोल्ड मिल गया, so your sorrow is over, my sorrow is over, मेरा sorrow यानि जो poet है, उनका दुख finished हो गया, कतम हो गया, over हो गया, my sorrow is over, I paid him back, मतलब जब आपको उसने गोल्ड दी, फिर बाद में जब आपका दुख over हो गया, जब आपके पास भी पैसे आ गया, गोल्ड आ गया, तो आपने उस गोल्ड को उसे वापस कर दिया, I stood straight, मैं बहुत, मतलब straight हूँ इस बारे में, कि अगर मुझे कोई चीज कोई देता है और मदद करता है, तो फिर जब मेरे पास वो चीज़े हो जाएगी, मैं उसे लोटा दूँगा, अभी तो मेरे पास जरूरत ही मैंने ले लिया, लेकिन जैसे ही मेरे पास वो चीज़े मैं आपको लोटा दूगा, तो इस आदमी ने क्या किया, जो गोल्ड उसको मिले थे, वो उसने लोटा दिया, I spoke my thanks to him, और साथ में हमने धन्यवाद, यानि thank you भी कहा, क्योंकि उसने मेरे बहुत बुरे वक्त में मदद भी की थी, जब मैं दुख में था, सौरो में था, पे तो बदले में उसका thank you तो बनता है, तो मैंने क्या किया, उसको thank you का, तो जब आप किसी से कोई चीज लेते हैं, तो बदले में आप thank you कहते हैं, जिससे उसको लगता है, चलो ठीक है, मैंने अपना काम पूरा किया, किसी ने मेरी मदद की, तो मैंने उससे thank you कह दिया, आपक जो आपके लिए कुछ भी करते हैं, छोटी-छोटी चीजहें, जैसे अगर आपकी मम्मी आपके लिए टिफिन बनाती है, तो आपको थैंक यू कहना चाहिए, कोई भी फ्रेंड अगर आपकी मदद करता है, हुआ खिसी ने हुम्वर्क बनाने में आपकी मदद कर दी या क्ला से भी express करके उसे बता सकते हैं, चोटी-चोटी चीजों में thank you कह सकते हैं, किसी इसे कुछ लीजिए, please उसे thank you कहिए, ये एकदम जो कहते हैं, बहुत ही cute सा word है, thank you, जब आप किसी को बोलते हैं, वो दिल से एकदम खुश हो जाएगा आपसे, अच्छा, आपको thank you बोला गया, even जब आपका class over होता है, तो आप क्या कहते हैं, thank you teacher, means आप उनको thank you कहते हैं, कि आपने अपना जो समय दिया, इतना देर आप class में रहीं, उसके लिए thank you, और आपने हमें अच्छी-ची बाते सिखाएं, तो thank you word उस आदमी ने भी उसको दिया, ठीक है, किसे किसने किसको thank you द तो proud man ने उन्हें क्या किया, गोल्ड दिया, और उस गोल्ड से उनका दुख दूर हो गया, तो बदले में उसने क्या क्या, thank you कहां, ठीक है, तो ये दो stanza में हमने यही चीज को देखा, कि कैसे आपकी जो बुरे वक्त में जब कोई आपके लिए stand लेता है, जब आप उसके साथ आपको लगता है कि नहीं, इसने मेरी बड़ी मदद किया, तो आप thank you कहके, खुद को उसके सामने express कर सकते हैं, कि मैं आपका बहुत बड़ा कर्जदार हूँ, कि आपने मेरी इतनी बड़ी मदद करी, तो इसके लिए हम सभी को हमेशा ready होना चाहिए, कि अगर किसी ने एक second के लिए हमारे लिए कुछ किया, तो इसको thank you से मैं express करूँ, ठीक है, आगे हम लोग देखते है, so जब हम लोग को यह stanza complete होता है, तो हम लोग क्या करेंगे, इस stanza के बदल हम लोग हमेशा एक activity किया करेंगे, जब कभी भी हम लोग story पढ़ेंगे, poem पढ़ेंगे, so हमा it's time to speak up, so speak up मतलब के बोलना ही बोलना है, साथ साथ हमारे मैं बोल रही हूं, आपको भी बोलना है, तो जब हम लोग बोलते हैं, जब हम लोग कोई speaking develop हो जाती है, तो क्या होगा, जितना ज़्यादा आप speak करेंगे English को, यानि the more you speak, the more you learn, तो जितना ज्यादा आप English word को बोल पाएंगे, तो आज की speaking activity में हम लोग drill करेंगे, drill क्या होता है बच्चों, drill होता है मैं बोलूँगी और मेरे साथ साथ आप भी दोहराएंगे, ठीक है, तो इस तरह से आप, ये तो मैंने आज एक activity चूज किये, तो हम लोग साथ में drill करेंगे, इसी तरह से आप भी आपस मे group बना कर इस तरह की activity के लिए drill practice कर सकता है, ठीक है, तो चले हम लोग इस activity को देखते हैं और इस साथ साथ आपको drill करना है, so learn English, speak English, learn English मतलब English सीखो और speak English, English बोलो, तो जो सीखेगा वही तो बोलेगा, और आज की activity में हमने चूज किया है O sound word को, अलग-अलग sound होते हैं, बह सारे sound होते हैं, जिसमें मैंने आज specially इस activity में O sound पर focus किया है, तो जब कभी भी हम लोग O बोलते हैं, so कौन से ऐसे word है, जिसमें हम लोग O sound को बोलते हैं, तो start करते हैं, मेरा पहला word है, sold, S-O-L-D, देखिए मैंने इस sold को कैसे बोला है, इसको थोड़ा सा ध्यान दीजेगा S-O-L-D, sold, तो बच्चों मेरे साथ साथ आप भी बोलिए, ठीक है, तो चलिए साथ साथ हमारे आप word को दोड़ाए, so you have to repeat after me, okay, sold, S-O-L-D, sold, ठीक है, so अब सारे बच्चे एक साथ बोलिए, sold, very good, next हमारा word है, देखो same sound word को मैं ले रही हूँ, O sound word को, ठीक है, तो हमारा next sound word क्या होगा, cold, C-O-L-D, cold, so you have to repeat after me again, तो आप मेरे साथ साथ हो रहाएगा, C-O-L-D, cold, अभी हमने क्या बोला था, S-O-L-D, sold, देखे, similar सा sound आ रहा है न, यानि O sound के हम लोग बात कर रहा है, C-O-L-D, cold, ठीक है, उसी तरह से हमारा next word लेंगे, हम लोग, gold, G-O-L-D, क्या word बना, gold, फिर से बोली है आप लोग मेरे साथ साथ, gold, very good, चलिए हम लोग एक और word लेते हैं, वो word है, old, O-L-D, old, तो ये चार word में आपने क्या notice किया, कौन सा word बार बार आ रहा है, वो जो sound आ रहा है, वो हर O का sound है, जैसे हमने बोला, sold, cold, gold, और old, तो ये चार word है, एक word, आप अपनी तरफ से कुछ ऐसा word सोचिए, और आपस में बात करके बताएं, कि वो कौन सा ऐसा word है, जो O sound word से आता है, और वो इन सब के तरह है, मिन्स राइमिंग वैसे ही हो रही है, old, gold, sold, cold, ठीक है, एक आप के लिए मैंने जान बूच के वो जगा छोड रखी है, यहाँ आप लोग खुद से एक word ऐसा बनाएं, जो O sound करता है, और आपस में जोड से सभी लोग क्लास में बोल हैं इन words का, तो देखें यह तो O sound word है, वैसे और भी बहुत सारे word, आप तो धेर सारे बच्चे वहाँ पर क्लास में बैठे हुए हैं, तो आप लोग तो अलग-अलग word बना सकते हैं, 10 यह 20 words बना कर तो देखें, O sound word से और कित्ते सारे word सा बना सकते हैं, how many words can you make from the O sound word, और O जो है एक vowel sound है, इसका ध्यान रखेगा, O जो है एक vowel sound है, तो इससे सोच सोच के, दो-चार और word बनाई और साथ में repeat की जाए, ठीक है, जब यह क्लास over हो जाएगा, तो भी आप इसकी practice करते रहेंगे, so now it's time to share your ideas, अब हमने कर ली बहुत सारी practice, बहुत सारा drill, हो गई activity over, अब हम लोग आप से कुछ ideas लेते हैं, तो activity के बाद आप सब relax हो गए हैं, अब आपका दिमाग जो है बहुत active हो चुका, अब आप कुछ भी सोचने के लिए बिलकुल ready हैं, so it's time to share your ideas, मेरा question है, have you ever been rude to anyone who are in need of your help, देखो कभी कभी क्या होता न, हम लोग बहुत rude हो जाते हैं, जब कोई हम से help मांगता है, तो हम उसकी help नहीं करते हैं, कैसे, याद है आपको मैंने इस class के शुरुआत में आपको एक स्टोरी सुनाई थी, जहां पे दो दोस्ते और एक old man ने उन और एक ने इग्नोर किया, जो जो इग्नोर किया, यानि he was so rude, और जिसने आकर अपने water bottle से पानी निकाल कर उस आदमी को पिलाया, he was so sympathized, he was so, he was having sympathy for that old man, so एक का behavior good behavior था, और एक का behavior not so good behavior, क्योंकि उसने इग्नोर किया, so आप ने कभी अपनी life में ऐसा कोई moment आया हो, जहां आप से किसी ने मदद मांगी हो, help मांगी हो, और आप थोड़ा, मतलब कहते है ना, rude हो गया हो, कि नहीं, मैं help नहीं करूंगा, क्या कभी ऐसा moment आया है, और जब अगर ऐसा moment आया, so do you ever feel sorry for this behavior, तो कभी आपको ऐसा realize हुआ, कि जो आपका ये behavior है, जो आपने root behavior दिखाया है, so उसके लिए आपको कभी guilt feel हुआ, कि हाँ, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, कभी ऐसा होता है, कि जब आपसे कोई help मांग रहा हुआ, और आपने उन्हें no, बोल दियो, नहीं, मैं नहीं help करूंगा, तो बाद में realize हुआ, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए, तो क्या आपको कभी ऐसा realize हुआ, कि आपकी life में कभी ऐसा moment आया है, जहां पर आपको sorry कहने की जरूरत feel हुई हो, लेकिन आपने sorry नहीं बोला हो, कि नहीं, मैं नहीं बोलूँगा sorry, मैंने joke किया, अच्छा किया, तो ऐसा अगर कोई moment आया भी है, तो आप उसे अपने दोस्तों के साथ share कीजे, और य आज के class में हमने class की शुरुआत की, एक अच्छी सी story सुनाई है आपको, दोस्तों की कहानी, उसके बाद हमने poem को पढ़ा, poem को recite किया, आप भी poem को दो से तीन बार जरूर पढ़ेंगे, poem पढ़ने एक अच्छी habit है, ठीक है, reading a poem is a good habit, so you should develop this habit, बार बार उस poem को पढ़िए, first two paragraph, जो मैंने इस session में आपके लिए लिया है, ये दो paragraph को आप बार बार पढ़ें, कई बार पढ़ेंगे, तो आप देखेंगे कि poem भी आपको समझ में आने लगा, क्योंकि मैंने आपके साथ difficult words भी तो share किये, साथ में हमने क्या देखा, साथ में हमने देखा explanation, हर stanza को हमने line by line explain किया है, उसके बाद हमने की एक बहुत प्यारी सी activity, कौन सी थी activity, yes, oh sound word को लेकर हमने कुछ words आपको दिये, जिसका हमने speaking activity कराया, और उसके बाद हमने आप से आपके एक ideas को share करने की बाद की, so ये सारे activity आज के class के लिए हुई, तो हम लोग next class में फिर से मिलेंगे, इस आज सिर्फ दो stanza पढ़ा, next class में हम लोग 3 और 4 stanza को पढ़ेंगे, और देखेंगे, Charles McKen ने सिंपथी के बारे में और क्या-क्या अच्छी बाते बताईए, ठीक है, तब तक के लिए हम लोग break लेंगे, नमस्कार.